ट्विटर और थ्रेड्स के वी छिडी जंग जब से सोशल मीदिया के दुनिया में थ्रेड्स ने कदम रखा है तब से ट्विटर और थ्रेड्स के वी जंग छिड़ गई है कि कौन बैतर है। सिर्फ इतना ही नई ट्विटर के मालिक इलॉन मस्क ने तो गुस्से में आकर मेटा के CEO मार्क जुकरबर्ग को केज फाइट का इंविटेशन भी दे डाला था। अब क्या है ये पूरी कहानी, क्या सच में ये डिजिटल वार, फिजिकल वार में बदल जाएगी चलिए जानते हैं। लेकिन जिस टेजी से थ्रेड्स ने अपने यूजर्स बढ़ाए हैं, ट्विटर को ऐसा करने में बहुत ज्यादा टाइम लग गया था। फ्रेड्स लाँच होते ही सिर्फ एक घंटे के अंदर ही उसे दस लाख यूजर्स जॉइन कर चुके थे। जबकि ट्विटर को अपने 10 लाख यूजर्स बनाने में 730 घंटे लगे थे लेकिन तब सोशल मीडिया इतना ज्यादा फेमस नहीं था। अब इस बात में तो कोई शक नहीं है कि मांच जुकरभग ने ट्विटर को कॉपी किया है। लेकिन इस नकल में उन्होंने अच्छे से आकल भी लगाई है। उन्होंने कुछ फीचर्स को ट्विटर से बहतर कर दिया है। जैसे ट्विटर पर अन्पेड यूजर सिफ 280 लेटर का ट्विटी कर सकते हैं लेकिन थ्रेट्स में ये लेटर लिबिट 500 है। इसके अलावा ट्विटर पर सिर्फ 2 मिनिट 20 सेकंड का वीडियो ही पोस्ट किया जा सकता है लेकिन थ्रेड्स पर 5 मिनिट की वीडियो पोस्ट हो सकती है इसी तरह ट्विटर पर एक बार में सिर्फ चार फोटोस पोस्ट हो सकती हैं लेकिन थ्रेड्स पर एक बार में 10 फोटो पोस्ट हो सकेंगी इसके अलावा थ्रेड्स और उसकी सबी सर्विसेस अभी तक यूजर्स के लिए एकदम फ्री हैं जबकि Twitter पर अब बहुत सारी services को paid कर दिया गया है लेगन अभी भी कुछ मामलों में Twitter Threads से आगे है जैसे Twitter के सबसे famous feature से trending sections और hashtags लेकिन Threads में अभी तक ऐसे कोई features नहीं है Threads अभी सर्फ और सर्फ mobile में ही use किया जा सकता है उसका Dextra version अभी available नहीं है Threads में किसी को भी direct message नहीं किया जा सकता है जो Twitter पर possible है Threads पर post edit का option नहीं है जो Twitter पर paid users को दिया गया है सबसे बड़े risk की बात ये है कि अगर आप अपना Threads account डिलीट करेंगे तो आपका Instagram account भी डिलीट हो जाएगा अब हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये सारे features हमें Threads में भी देखने को मिल जाएं लेकिन Threads के आने के बाद Elon Musk काफी नाराज है उन्होंने Mark Zuckerberg पर Twitter को copy करने के साथ साथ ये भी आरोप लगाया है कि उन्होंने Twitter के कुछ employees को भी अपनी तरफ मिला लिया है उन्होंने tweet भी किया है कि competition is fine but cheating is not Elon Musk इस मामले में legal actions भी ले सकते हैं ये सब तो Threads के launch होने के बाद का बावाल है पर Elon Musk को Threads के launch होने की भनक पहले से इलग चुकी थी उन्हें पता था कि Zuckerberg Twitter के जैसा ही कोई आप लाने वाले हैं बातों ही बातों में Elon Musk ने Mark Zuckerberg को cage fight के लिए challenge कर दिया था जिसके जवाब में Zuckerberg ने भी उनका challenge accept कर लिया और उनसे fight location भेजने को कहा बस फिर क्या? Musk ने भी भड़ापा tweet करके उन्हें इटली के Colosseum की location भेज दी अब दोनों के बीच ये cage fight हो या ना हो लेकिन court fight हो जाएगी इस बात की पूरी उम्मीद है वैसे Mark Zuckerberg को threads बनाने का idea Elon Musk की वजए से ही मिला है Elon Musk ने Twitter को खरीदने के बाद वहाँ page services शुरू की थी जिससे जनता काफी परेशान हुई है लोग Twitter को alternative app ढूंडी रहे थे कि Zuckerberg ने threads को launch कर दिया वैसे आपको दोनों में से कौन सा ज्यादा पसंद है comments में बताइए वीडियो को like और share कीजिए